तो दोस्तों, आज मैं आपको लेके चल रहा हूँ माउंट आबू और यहाँ पे घूमने के लिए काफ़ी अच्छी अच्छी जगह हैं। और यहाँ पर घूमने के लिए कितना खर्चा आता है, यहाँ पे घूमने के लिए अच्छी अच्छी जगह कौन सी है, ये सारी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। कहाँ पर घूमने में कितना खर्चा होता है, किस चीज़ का कितना टिकट है और वहाँ पे रहने में पूरा बजट कितना जाता है, वहाँ पे घूमने में, यानी कि आप अगर माउंट आबू का पूरा ट्रिप करना चाहते हो तो आपका कितना खर्चा होगा, ये सारा हम इस वीडियो में जानेंगे। ठीक है, तो मैं आपको बता रहा हूँ, हम जा रहे हैं अभी इंदौर से। इंदौर से हम निकले हैं दिन में ढाई बजे। तो दिन में ढाई बजे हम इंदौर से माउंट आबू के लिए निकले हैं बाय कार। ठीक है, आप यहाँ पे जो है बस से भी जा सकते हैं, अपने पास पर्सनल व्हीकल है तो कार से भी जा सकते हैं, जिससे जाना चाहे वैसे जा सकते हैं। ठीक है, तो इंदौर से मैं जो यहाँ जा रहा हूँ उसका कितना खर्चा होगा हमारा पर हेड पर पर पर्सन कितना आएगा, वो मैं आपको जो है एक एक चीज़ घूम लेते हैं, उसके बाद सारी चीज़ें डिटेल में बता दूंगा। ठीक है, तो हम निकल रहे हैं इंदौर से ढाई बजे। ठीक है, तो दोस्तों अब हम पहुँच चुके हैं माउंट आबू। ये हमारे होटल के बाहर का व्यू है। ठीक है, होटल जो है हमने पाँच जनों के लिए बुक की है, यानी कि दो रूम हैं और दो रूम में हमको जो है एक में तीन है, एक में दो है, ऐसे करके हमको तीन हज़ार में ये पूरी होटल पड़ी है पर नाइट के लिए। ठीक है, एक नाइट के लिए तीन हज़ार में पड़ी है, दो रूम पाँच लोगों के लिए। ठीक है, तो ये हमने गोआईबीबो से बुक करा था। ठीक है, तो उसके बाद में जो अगर देखा जाए तो मतलब इतना ज़्यादा महंगा भी नहीं है। उसके बाद में अपन चल रहे हैं अब घूमने यहाँ पर। ठीक है, हम रात को जो है एक बजे यहाँ पहुँच गए थे। दिन में हम चले थे ढाई बजे इंदौर से, तो इंदौर से हम यहाँ पे पहुँच गए हैं रात को एक बजे। उसके बाद हम सो गए थे। उसके बाद सुबह उठकर जो है हम होटल से निकले हैं घूमने के लिए। यहाँ से हम जो है घूमने के लिए जा रहे हैं गुरु शिखर पर्वत पर, जो कि यहाँ की सबसे जो है पिक पॉइंट है, अच्छी जगह है, ऊंचा पॉइंट है और सबसे अच्छे जो है देखने के नज़ारे यहीं पर हमको मिलेंगे।
सही बात है। पर स्कूटी में मज़ा तो हाँ हमारे भी आता एक बार हम गए थे।
बहुत ही ब्यूटीफुल जगह है। तो हम गुरु शिखर पर्वत पर अभी चल रहे हैं। ये बीच में जो लोकेशंस आती है वो मैं आपको जो है दिखाता जा रहा हूँ। और यहाँ पे जो है बहुत अच्छी व्यू है, मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पे कार पार्किंग के लिए जो है एक हमको एक अमाउंट देना पड़ता है। देखो वो ऊपर दिख रहा है वो गुरु, ये यहाँ पे कार पार्किंग है, कार पार्किंग है, बाइक पार्किंग सब कुछ है, कोई दिक्कत नहीं। कार पार्किंग के लिए जो है आपको पचास रुपये देने पड़ते हैं। ठीक है, और पचास रुपये जो है जब जहाँ हम गुरु शिखर के लिए जब ऊपर चढ़ने के लिए एंट्री लेते हैं वहाँ पे देने पड़ते हैं, यानी कि अल्टीमेटली हमको दो जगह जो है पचास पचास रुपये देने पड़ते हैं। ठीक है, तो ये जो यहाँ का खर्चा है। उसके बाद यहाँ का कोई खर्चा नहीं है। यहाँ पे आप आराम से घूमिए फिरिए, फ़ोटो लीजिए और यहाँ के जो नज़ारे हैं ना उनका आनंद लीजिए। ठीक है, यहाँ पे कोई पैसा नहीं लगता उसके बाद में, यानी कि सौ रुपये में अगर आप कार से आए हो तो आपको सौ रुपये यहाँ पे लग गए, ये मान लीजिए। उसके बाद कोई चीज़ का किसी का कोई पैसा नहीं है, आप कुछ खरीदोगे तो वो बात अलग है, कुछ खाओगे वो बात अलग है, बाकी सब ठीक है।
सही है नहीं?
और उसके बाद में यहाँ पे जो है सबसे अच्छी एक चीज़ मैंने देखी है, वैसे अगर किसी को कोई अगर जो है वाइन वगैरह लेता हो तो यहाँ पे राजस्थान में जो है वाइन यानी कि बियर शराब जो भी है काफ़ी सस्ती है as compare to Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में जो आ, मतलब जो किंग फिशर की बियर है वो ढाई सौ रुपये में जो आती है वो यहाँ पे जो है डेढ़ सौ रुपये में मिल रही है, यानी काफ़ी सस्ता है यार, पीने वालों के लिए बहुत मज़े हैं, ठीक है। तो पीने वाले जो है एंजॉय कर सकते हैं। वैसे पीना गलत बात है, मैं सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ पीने को, लेकिन बता रहा हूँ मैं, क्योंकि जिसको पीना है वो तो कहीं भी जाके पिएगा, सस्ती हो महंगी हो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जितना हो सके कंट्रोल में रहिए, पीना अच्छी चीज़ नहीं होती है। तो लेकिन बता रहा हूँ मैं आपको एक जानकारी के लिए, क्योंकि मैं इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाता हूँ ट्रैवल से रिलेटेड, तो इसलिए सब तरह की जानकारी इसमें डालना मेरे लिए ज़रूरी है और आप लोग भी जानना चाहेंगे। तो हम भैया आपने पूरा नज़ारा देख लिया, उसके बाद हम आ गए हैं दूसरी जगह, नक्की लेक। नक्की लेक जो है ये भी बहुत ही खूबसूरत जगह है, आप देख सकते हैं। जब इसमें आप बोटिंग कर सकते हो, और बोटिंग भी हमने की है, मैं आपको बताऊंगा आगे चल के। बोटिंग में जो है यहाँ पे अगर जो सेल्फ ड्राइव जो बोट होती है, जो पेडल वाली, जो हमको खुद को ही जिसको ड्राइव करना होता है, तो उसका आता है पर पर्सन दो सौ रुपये, ठीक है। लेकिन अगर आपको जो है ख़ुद को नहीं चलाना है, क्योंकि वो आधे घंटे के लिए मिलती है दो सौ रुपये में, उसमें दो जने बैठ सकते हैं, ठीक है। लेकिन उसमें जो है थक जाते हैं हम, जनरली घूमने आते हैं बाहर से, तो अगर खुद पैडल मारेंगे और लेक में घूमेंगे, या फिर हम अगर हमारे पास टाइम है दो चार दिन के लिए आए हैं तो फिर हम घूम सकते हैं उससे। लेकिन अगर आपके पास टाइम कम है तो आप उसको प्रेफर ना कीजिए, क्योंकि दो सौ रुपये में जो है आप उसको खुद को लोगे और ख़ुद चलाओगे तो थक जाओगे। इसलिए <clears throat> मैं आपको बोलूँगा कि आप तीन सौ रुपये लगाइए अगर वोटिंग करना है। वोटिंग यहाँ नक्की लेक में करना बहुत अच्छा है, मज़ा आता है, कोई दिक्कत नहीं, तो कर सकते हैं आप। तो उसमें आपको जो तीन सौ रुपये पर हेड लगेंगे, और उसके बाद आपको जो है वो आराम से पंद्रह बीस मिनट, वैसे तीन तीस मिनट बोलते हैं, लेकिन बीस पच्चीस मिनट से ज़्यादा घुमाते नहीं, बीस मिनट के आसपास। तो बीस मिनट का एक राउंड होता है। ये जो बोट में हम आप देख रहे हैं अभी, इसमें हमने जो है वोटिंग करी है, इसमें तीन सौ रुपये पर हेड आया है इसमें, और पूरा जो वोटिंग है अच्छे से हो गई है, कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया मज़ा आया, एंजॉय किया। तो आप भी वोटिंग कर सकते हैं अगर आपको वोटिंग का शौक़ है, या फिर नहीं है भी तो यार कर लीजिए, अच्छे पिक्स वगैरह ले लो वोट में बैठ के। वैसे वोटिंग बहुत जगह करते हैं, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ भी कर लो, अच्छा लगता है। आसपास के जो नज़ारे हैं अच्छे हैं, ये पहाड़ियाँ हैं छोटी छोटी, तो ये देखने को अच्छी लगती है बस, और कुछ नहीं। और अभी हम जो विंटर सीज़न में आए हैं, विंटर सीज़न में यहाँ पे दो डिग्री सेल्सियस तापमान है, टेम्परेचर यहाँ का इतना है। तो लेकिन फिर भी सीरियसली बता रहा हूँ, मतलब एंजॉय कर रहे हैं, ऐसा लग नहीं रहा कि घूमना आए हैं तो यार ठंड लग रही, तो कोई दिक्कत नहीं। और जिस होटल में हम ठहरे हैं मतलब काफ़ी सस्ती है यार, देखा जाए तो पाँच लोगों के लिए अगर आपको बत्तीस सौ तीन हज़ार रुपये में अगर एक नाइट के लिए होटल मिल रही है तो कोई दिक्कत नहीं है।
आठ कितने आठ चौक बत्तीस, आठ आठ सात सात सौ रुपये के आसपास एक जने को आ रहे हैं और अच्छी होटल है, कोई दिक्कत नहीं है, वाटर भी हीटेड आता है उसमें, उसके बाद सब कुछ अच्छा है। यहाँ पे बस चाय थोड़ी सी महँगी है। चाय जो है आपको चालीस रुपये में पड़ेगी, कॉफ़ी आपको पचास रुपये में पड़ेगी, क्योंकि हिल स्टेशन पे जो है अक्सर ये चीज़ें थोड़ी सी महँगी होती है, कॉस्टली होती है, क्योंकि पहाड़ी पर जो है चढ़ के सारे सामान इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने पड़ते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें होती है, तो इसलिए यहाँ पे चाय अगर आप देखा जाए तो थोड़ी सी महँगी लगेगी। और अगर यहाँ पे फ्रूट्स वगैरह भी आपको थोड़े से महँगे मिलेंगे, अगर वो फ्रूट वगैरह खाना है आपको तो। बाकी अगर आपको पीने के शौक़ है, ड्रिंक वगैरह करते हो तो यहाँ पे काफ़ी सस्ती है राजस्थान में। तो ये जो है आपका नक्की लेक है, नक्की लेक बहुत अच्छा है। यहाँ पे तीन सौ रुपये पर हेड खर्चा हुआ, उसमें हमने पूरी वोटिंग कर ली, वोटिंग का मज़ा लिया, वीडियो बनाया, फ़ोटो खींचे और काफ़ी एंजॉय किया दोस्तों के साथ। एक्चुअली मैं ग्रुप के साथ आया हूँ, मेरे फ्रेंड्स ने, सब क्लोज फ्रेंड हैं हम, तो बढ़िया मज़े आ रहे हैं और कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद नक्की लेक के बाद जो है अपना टाइम ऐसा हुआ है सनसेट का, तो अब हम चलेंगे सनसेट पॉइंट पर। तो सनसेट पॉइंट पे यार देखो, सनसेट पॉइंट पे जा रहे हैं। सनसेट पॉइंट में आपको मैं बता दूं, सनसेट पॉइंट का भी यहाँ पे टिकट लगता है। सनसेट पॉइंट का जो है पचास रुपये पर हेड जो है टिकट लगता है, ठीक है। यहाँ पे आपको एक डेढ़ किलोमीटर के आसपास जो है पैदल चल के जाना पड़ेगा, और अगर आप पैदल नहीं जाना चाहें तो आपको यहाँ पे घोड़े से, घोड़े पे बैठ के जा सकते हैं आप, उसमें आपको पचास एक रुपये लगेंगे। और आप चाहें तो हाथ गाड़ी होती है उसमें बैठ के भी जा सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे सनसेट का इस तरह से मज़ा ले सकते हैं जैसे कि अभी हम ले रहे हैं। तो ये यहाँ का सनसेट है, तो यहाँ पे भी काफ़ी एंजॉय किया हमने, कोई दिक्कत नहीं है। तो यार अगर आपको जो है सनसेट पॉइंट का मज़े लेने हैं तो आप आ सकते हैं, पचास रुपये लगेंगे, लेकिन आपके पचास रुपये जो है वसूल हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ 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 बना लेनी यार।
तो यार हम जो है यहाँ पे घूमे फिरे, यहाँ पे जो है होटल में रहे, अच्छी होटल में रहे, कोई दिक्कत नहीं है।
जो भी मारा तो।
तो ऐसे ये सब करते हुए इंदौर से हम कार से गए और वापस कार से पूरा घूमे और कार से वापस आ गए। तो इस सब में जो है हमारा खर्चा हुआ पर हेड, यानी कि पर पर्सन हम पाँच लोग थे, पाँच लोगों को हमारा जो है ये मान के चलिए आप चार चार साढ़े चार चार हज़ार खर्चा हुआ। यानी कि आप मान के चलिए मैक्स टू मैक्स अगर आप जो है ड्रिंक वगैरह भी करेंगे तो आपका हद से हद जाएगा तो पाँच हज़ार पर हेड जाएगा, ठीक है। तो कोई इतना महंगा नहीं है, कॉस्टली नहीं है, काफ़ी सस्ता है यार। मतलब माउंट आबू आप सोच लो, इंदौर से हम आए, पाँच सौ पिचासी किलोमीटर के आसपास इंदौर से पड़ता है ये। तो बाय कार हम आए और बाय कार से ही हम पूरी जगह यहाँ जितने भी जो तीन चार जगह मैंने आपको बताई वहाँ पे घूमे और वापस रिटर्न भी आए। तो बहुत एंजॉय किया हमने और जो है साढ़े चार चार हज़ार हमारे पर हेड आए और बहुत अच्छा लगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम जो है ये इस तरह की ट्रिप्स बनाते रहते हैं और बनाएंगे तो आपको ज़रूर सारी डिटेल देंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसे लगते हैं। देखने के लिए धन्यवाद।